हलो एप्रीवन नील डिगरास टाइसन जो कि एक बहुत फेमस अमेरिकन एस्ट्रो फिसिसिस्ट है एक बार उन्होंने इंटर्व्यू में कहा कि जेफ बेजोज, बिल गेट्स, मार्क जकरबर्ग, स्टीब जॉब्स और इलॉन मस्क इन सब में से सबसे most important person जो है right now वो Elon Musk है reason वो कोई app नहीं बना रहे, जो कि हमारे smart phones में चलेंगे वो कोई operating system नहीं build गर रहे, बल्कि वो society को बचा रहे है, humanity को बचा रहे है reason इतनी सारी best companies चला के, जैसे SpaceX probably जो most of the conflicts इस वक्त अर्थ पे हो रहे हैं, उनका सबसे बड़ा reason है resources, minerals और अगर space में अगर आपको कोई minerals की ज़रूरत पड़े, तो आप किसी भी asteroid से जाके, वहां से mineral लेके आ सकते हो जो कि right now अभी तो possible नहीं है, लेकिन future में हो और वही Tesla, जो कि one of the most beneficial electric car company है, और साथ में eco-friendly है ऐसी company बना के, वो अर्थ की pollution को और कम करना चाहते हैं और even अगर आप Tesla cars खरीते हो, तो आपको petrol के लिए पैसे देने नहीं पड़ेंगे और Elon Musk ने खुद काय कि वो उन्हें lifetime चार्ज करने देंगे, वो भी free इंडिया में तो right now अभी possible नहीं है, पर शायद future में ऐसा हो So, आज हम one of the most important person के daily routine के बारे में जानेंगे मैंने already उन पे एक video बना के रखी है, लिंक आपको नीचे description में मिल जाएगा या फिर आप उपर i button पे click करके भी उसे देख सकते हो लेकिन आज मैं उनके daily routine के बारे में बात करूँगा कि वो ऐसा क्या करते हैं, इतनी सारी companies कैसे चलाते हैं वो already SpaceX, Tesla, Solar City और Boring Company, Open AI, Hyperloop जैसी बड़ी companies को संभालते हैं जहां किसी से एक company नहीं संभाली जाती, वो already इतनी सारी companies को successfully run कर रहे हैं और currently वो दुनिया के 8th richest person है, मैंने already इनकी biography में काया था कि वो 2018 में दुनिया के 48th richest person थे तो आज हम उनकी daily routine के बारे में जानेंगे, कि वो अपने time को इतनी अच्छी तरह manage कैसे करते हैं वो अपनी दिन की शुरुआत करते हैं सुबा 7 बजे उठने से, जिसमें वो अपनी 6 गंटे की नींद पूरी करते हैं उनका मानना है कि अगर वो 6 गंटे की नींद ना ले, तो वो उतनी अच्छी तरह अपने काम पर focus नहीं कर पाते और उठते ही वो अपनी important mails चेक करते हैं और उनका reply करते हैं और जो बाकी important decision उन्हें लेना होता है वो भी वो mails के थुरुई reply करते हैं mails के reply करने के बाद वो जाके सीधा bathroom में shower लेते हैं वो shower लेना कभी miss नहीं करते हैं उनका मानना है कि shower उनको पूरी तरह fresh कर देता है और active कर देता है even उनसे एक बार पूछा गया था कि ऐसा कौन सा most important task है जो आप दिन की शुरुआत में करते हो तो उन्होंने का था कि मैं shower लेना कभी miss नहीं करता shower लेने के बाद वो normally अपना breakfast miss करना पसंद करते हैं कभी कबार इसके बजाए वो एक black coffee पी लेते हैं वो हमेशा अपना breakfast miss नहीं करते हैं लेकिन कभी कबार अगर उन्हें कभी कुछ खाने का दिल भी करे तो वो black coffee के साथ omelet खा लेते हैं मस्क दिन में बहुत जादा coffee पीते हैं और diet coke पीते हैं जिसे हम Indians बुरा समझते हैं और सिर्फ मस्क ही नहीं Warren Buffett, Bill Gates ये भी बहुत जादा diet coke पीना पसंद करते हैं उनका मानना है कि इससे उनका focus और जादा बढ़ता है और वो बहुत जादा relaxed रहते हैं और अगर मैं मस्क की बात करूँ तो वो बहुत बड़े coffee addict हैं वो दिन में round about 3-4 cup coffee के पीते हैं ताकि उनका focus बना रहे हैं अपना breakfast करने के बाद वो normally अपने काम के लिए निकल जाते हैं वो अपनी companies का time इस तरह से arrange करते हैं कि वो Monday और Friday को जादा तर अपना time SpaceX के office में बिदाते हैं और सिर्फ एक normal boss की तरह order नहीं देते हैं वो वो SpaceX के lead designer भी है means जो technical काम है वो उसमें अपना contribution भी देते हैं Most of the time आपने देखा होगा कि boss जो होते हैं वो जादा काम नहीं करते हैं असान काम अपने पास रखते हैं लेकिन Musk बहुत जादा technical stuff भी अपने पास रखते हैं और roundabout अगर मैं बात करूँ यह लॉँन SpaceX के CEO तो हैं ही हैं साथ में CTO भी हैं और Chief Designer भी है Means technology related जितना भी stuff होता है वो खुद अपनी team के साथ बैठ के उसे देखते हैं ना कि सिर्फ orders पास करते हैं यह तो था उनके Monday और Friday का time schedule लेकिन Tuesday, Wednesday और Thursday वो अपना time Tesla में बिताते हैं और वो Tesla के product और architect को देखते हैं तो round about अगर मैं बोलूं तो वो पूरे हफते में 85 to 100 hours a week काम करते हैं Means एक average human से दुगना काम एक normal human जो होता है वो दिन के जादा से जादा 8 घंटे काम करता है लेकिन वो उससे double काम करते हैं Means 15 घंटे अगर हम 100 hours a week calculate करने जाएं तो और even उन्होंने अपने इंटर्व्यू में ये कहा था तो कहने का मतलब ये है कि अगर आप चाहते हो कि कोई चीज आपकी जल्दी हो तो आप उसको जादा टाइम दो Suppose करो कोई person 5 घंटे दे रहा है तो अगर आप 10 घंटे दोगे तो जो चीज वो इनसान एक साल में अचीव करेगा आप उसे 6 महीने में अचीव कर लोगे और बाकी के टाइम आप कुछ नया कर सकते हो ऐसा नहीं है कि वो सिर्फ काम ही करते रहते हैं वो विकन्ड में अपना टाइम अपनी फैमिली के साथ सपेंड करते हैं और अपने 5 बच्चों के साथ बिताते हैं और दोपहर के टाइम वो mostly अपना लश द्यूरिंग मीटिंग्स ही करते हैं उन्हें लगता है कि हम जो खाना खाने में टाइम लगाते हैं वो वेस्ट आफ टाइम है इवन उन्होंने अपने एक इंटर्वियू में भी बोला था कि साइंटिस्ट को ऐसी पिल इन्वेंट करनी चाहिए जैसे हम खाएं और हमारा पेट भर जाए हमें खाना खाते वक्त ज नहीं उठाते हैं उन्हें लगता है कि फोन कॉल्स पे हम बहुत जादा फाल्तों की बात कर देते हैं इधर उदर की बाते करना शुरू कर देते हैं इसलिए वो जादातर अपना रिप्लाइ टेक्स्ट और मेल्स में ही करते हैं और उन्हें शोशल मीडिया भी कुछ खास प करना पसंद करते हैं दिन में काम करने के बाद वो जादातर कार्ब्स, कैलरीज, कार्बो हाइडरेट्स, बोस्तली रात को या फिर डिनर मीटिंग्स में अच्छे से खाना खाते हैं और सिर्फ यहीं नहीं वो हफते में 2-3 बार जिम भी जाते हैं और अच्छे से इवन वो आज भी बहुत ज़ादा बुक्स पढ़ते हैं डिफरेंट डिफरेंट फिल्ड की इवन स्पेस कॉन्फरेंस 2020 में इलन मस्क ने ये कहा था और ये सक्षी प्रॉट अई वे प्रॉट शोष ये समय में बार्फी ये ये लेवर शो वेशना आफ बार्फी बुक्षा दोष लाइस प्रॉट इस थाम टॉट वर ये लिए से या सो पूरा दिन काम करने के बाद वो नौरमली एक बज़े अपने बेड पे चले जाते हैं सोने के लिए आखिर मैं ये बोलू तो बहुत सारे लोगों का मानना है कि इलन मस्क एक सूपर यूमन है और अगर बोलना हो तो है भी क्यों इतनी सारी चीजे करने के लिए एक बहुत स्ट्रॉंग फोकस और परसिस्टिंस की ज़रूरत होती है सोराउंड अबाउट बोलू तो इलन मस्क वाकी यूमेनिटी को चेंज कर रहे हैं वो चाहते हैं कि हम यूमन्स वाकी मल्टी प्लैनेटरी स्पीशिस बनें इस बारे में आपका क्या कहना मुझे कमेंट बॉक्स में जाके बताओ तब तक के लिए आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जाके मुझे ज़रूर बताना तिल देन मैंने जो आपको बाते बताई हैं वो इलॉन मस्क बाई ऐशली वेंट्स और साथ में उनके इंटर्वियो से देख के बताई हैं तब तक के लिए मैं आपको फ्यूचर में ऐसी अमेजिंग नॉलिज शेर करता रहूँगा तिल देन लाइक करें, कमेंट करें, शेर करें इस वीडियो का अमने दोस्तों और फैमिली मेंबर्स के साथ सब्सक्राइब करना मत भुला और साथ मैं बेल आइकन को ज़रूर कलिक करना जिससे आपको मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे और आप मेर को नीचे दिए कि किसी भी शोशन लेटवर्क पे फॉलो कर सकते हो और जाके इंस्ट्राग्राम पे ज़रूर फॉलो करना क्यों क्योंकि रिसेंटली मैंने बहुत अमेजिंग सीरीज शुरू किया है जहां पे मैं सेवन लेसन्स पोस्ट करता हूँ तो जाके फॉलो ज़रूर करना लिंक आपको नीचे दिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और अगर आपको किसी और टॉपिक पे वीडियो चाहिए तो मुझे कमेंट बॉक्स में बताओ तब तक के लिए ठैंक्स फो वाचिंग एड़ हैव नाइस डे झाल